सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। कैसे हो आप सभी लोग? एक नया वर्कआउट वीडियो लेके आपके सामने फिर हाजिर हूं और आज के वर्कआउट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने ग्लूट मसल को कैसे स्ट्रेंथन कर सकते हो और एक राउंडेड बट डेवलप कर सकते हो। ये वीडियो मैं बना रहा हूं स्पेशली सभी लड़कों के लिए, क्योंकि उनको लगता है कि बट डेवलप करने की जरूरत सिर्फ लड़कियों को है, इसीलिए वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। Let's start our video. जब भी मैं जिम जाता हूं, मैक्सिमम लड़कों का एक ही सवाल होता है कि भैया अच्छे बाइसेप्स कैसे बना सकते हैं, चेस्ट कैसे डेवलप कर सकते हैं, राउंडेड शोल्डर कैसे बनेंगे। बट आज तक मुझसे किसी भी लड़के ने यह सवाल नहीं किया कि राउंडेड बट कैसे बनाएं, ग्लूट मसल को कैसे स्ट्रेंथन करें। इसीलिए मैं आज का वीडियो बनाना चाहता हूं, क्योंकि ग्लूट मसल बहुत ही अहम मसल है, क्योंकि जब आप चलते हो, भागते हो या नॉर्मल उठते बैठते हो तो ग्लूट मसल एक ऐसा मसल है जो सबसे ज्यादा काम में आता है, इसीलिए उसको स्ट्रांग बनाना बहुत जरूरी है। इसके साथ साथ जब भी आप वर्कआउट परफॉर्म करते हो लाइक स्क्वाट, डेडलिफ्ट या कोई भी प्रेस मूवमेंट, उसके लिए भी आपके ग्लूट मसल का स्ट्रेंथन होना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसीलिए आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा चार ऐसी एक्सरसाइज जो कि आपके ग्लूट मसल को तो स्ट्रेंथन करेंगे ही, साथ में आपको देंगी वेल शेप्ड round butt. बस आपको इन एक्सरसाइजेस को अपने वीकली वर्कआउट शेड्यूल में शामिल करना है। फर्स्ट एक्सरसाइज जो मैं सभी को सजेस्ट करूंगा वो होगी Hip Thrust. फ्लैट बेंच की आपको जरूरत पड़ेगी। करने का सही तरीका होगा जस्ट लाई डाउन, बट आपको लेटते हुए ये ध्यान रखना है कि आपको पूरी अपर बैक को बेंच पे प्लेस नहीं करना। तो बेसिकली जो बेंच का कॉर्नर है वो आपके शोल्डर ब्लेड से थोड़ा सा नीचे रहेगा, इस इस तरीके से। उसके बाद आपके फुट यानी पैर बहुत ज्यादा आगे या बहुत ज्यादा पीछे नहीं रहेंगे, वो रहेंगे आपकी नी से थोड़ा सा आगे, घुटनों से थोड़ा सा आगे, इस तरीके से। अब यहां से हम एक्सरसाइज को परफॉर्म करना शुरू करेंगे, यानी हिप्स को लिफ्ट करेंगे फुल रेंज ऑफ मोशन। बस ध्यान रहे कि फुल रेंज डजंट मीन कि आपकी बैक में आर्च बन जाए, मींस आपको हाइपर एक्सटेंशन नहीं करना, यानी आपका रेपिटेशन खत्म होगा जब आपकी बेसिकली शोल्डर, पेल्विक और नी स्ट्रेट लाइन में आ जाएगी, वो आपका रेपिटेशन कंप्लीट हो गया समझो। वहां पे आप अपने ग्लूट मसल को स्क्वीज करेंगे, breathe out, stay there for a second and then release it slowly, बहुत ही आराम से।
Left, squeeze and hold. जब आप बीस पच्चीस रेपिटेशन इजीली करने लग जाओगे तो आप वेट ऐड करोगे, मींस पेल्विक बोन पे वेट रखोगे। बस ध्यान रहे कि बहुत ज्यादा वेट नहीं होना चाहिए, कंप्लीट रेंज ऑफ मोशन होनी चाहिए और आप ग्लूट मसल को अच्छे से स्क्वीज कर पाओ। ब्रीद आउट, होल्ड, स्क्वीज, बहुत ही संभाल के। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप कम से कम वेट के साथ बारह से पंद्रह रेपिटेशन जरूर करें और चार सेट। सेकेंड एक्सरसाइज जो आप सभी लोगों को सजेस्ट करूंगा ग्लूट मसल के लिए वो होगी हाइपर एक्सटेंशन। थोड़ी सी ट्रिक्स एंड टैक्टिक्स हम यहाँ पे यूज करेंगे, वो आप जरूर समझ लेना। सबसे पहला कि इस एडजस्टमेंट को हम कहां पे प्लेस करेंगे, इसकी हाइट कितनी होनी चाहिए। तो जो इसका कॉर्नर है वो मेरी पेल्विक बोन से स्लाइटली नीचे रहेगा। कैसे? ये देखो, मैंने पहले से ही एडजस्ट किया था, आप अपने अकॉर्डिंग कर लेना। ये रहा मेरा पेल्विक बोन और ये रहा पैड के कॉर्नर्स। दूसरी बात, जब भी आप करोगे आप पंजों को सीधे रखने के बजाय थोड़े बाहर की तरफ रखना, पॉइंटेड, उससे ग्लूट मसल की इन्वॉल्वमेंट ज्यादा हो जाएगी। अब जनरली आप हाइपर एक्सटेंशन नीचे जाते हो स्ट्रेट और ऊपर आते हो। यहां पे ट्रिक क्या है कि आपको अपनी बैक को राउंड करना है, मींस आर्च करना है, यानी इस तरीके से बेसिकली आगे भी राउंड और ऐसे भी। अब आप करोगे यहां से नीचे जाओगे एंड ऊपर आओगे। बस आपको ध्यान रखना है कि आपको बहुत ज्यादा ऊपर नहीं आना, क्योंकि उससे आपकी लोअर बैक की इन्वॉल्वमेंट ज्यादा होगी और ग्लूट की तो होगी ही, बट हमें लोअर बैक की कम और ग्लूट मसल की इन्वॉल्वमेंट ज्यादा चाहिए। सो राउंड बैक, नीचे गए, यहां से उतना ही ऊपर आए कि आपकी बॉडी जो है बेसिकली वो इस पैड के पैरेलल रही, हाइपर एक्सटेंशन नहीं हुई। अब देखो सही से, slow down and up, squeeze your glutes, breathe out, stay there for a second and then release. अगर करना इजी है तो थोड़ा वेट आप इस तरीके से होल्ड कर सकते हो। चलो, control, lift, squeeze, breathe out, glute muscle को स्क्वीज करो एंड then आराम से।
हर एक रेपिटेशन को आपको फील करना है। रेपिटेशन रेंज मैं आपको सजेस्ट करूंगा बारह से पंद्रह, three to four sets. Third exercise मैंने किसी लड़के को करते नहीं देखा है, बट किया करो क्योंकि लड़कों के भी अच्छे ग्लूट्स होने चाहिए। हम करेंगे इस एक्सरसाइज को बैंड की मदद से, क्योंकि बहुत सारे जिम में अबडक्शन एडक्शन की मशीन नहीं होती। Don't worry, ऐसा बैंड खरीद लें और फ्लोर पे करेंगे। तो शुरू करने से पहले बस आपको ध्यान रखना है कि आपके जो हाथ है वो बेसिकली शोल्डर के नीचे आएंगे और आपकी जो नी है वो पेल्विक बोन के नीचे आएगी। यहां से हम एक्सरसाइज को शुरू करना शुरू करेंगे। एक नी लेफ्ट करेंगे और रेज करेंगे as much as you can. जब मैक्सिमम रेज हो जाए ग्लूट मसल को स्क्वीज करेंगे एंड ब्रीद आउट। नी को वापस लेके आएंगे, बिना फ्लोर पे टच किए दोबारा लिफ्ट करेंगे एंड ब्रीद आउट। बहुत ही कंट्रोल वे से और ग्लूट मसल को स्क्वीज करें। हर एक रेपिटेशन को आपको फील करना है कॉन्ट्रैक्शन। सजेस्ट मैं आपको ये करूंगा कि इस एक्सरसाइज में आपको रेपिटेशन ज्यादा करने हैं। हर सेट में पच्चीस से तीस रेपिटेशन जरूर करें और जब एक पैर से हो जाए तो दूसरे पैर से भी करना है, वो आपका एक सेट होगा, और two to three sets. Fourth and last exercise glute muscle के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा वो होगी स्टेप अप, जिसके लिए आपको इस तरीके के एक प्लेटफॉर्म की जरूरत पड़ेगी जिसकी हाइट होगी आपके नी लेवल पे। उसके बाद एक पैर को ऊपर रखेंगे और उसी पैर की मदद से आप ऊपर आएंगे, नी को स्ट्रेट करेंगे, ग्लूट मसल को स्क्वीज करेंगे एंड ब्रीद आउट। बट यहां आप जैसे देख रहे हो मैंने पैर ऊपर रखा हुआ है just for the demonstration, but आपको पूरे सेट को परफॉर्म करते हुए उस पैर को ऊपर नहीं रखना। स्लो डाउन, नीचे आएंगे, बैलेंस अप एंड बहुत ही कंट्रोल वे से ऊपर आके ब्रीद आउट करें, स्क्वीज करें ग्लूट को अच्छे से। एक्सरसाइज को दोनों पैर से परफॉर्म करेंगे। एक पैर से बारह से पंद्रह रेपिटेशन करो, फिर दूसरे पैर से। अगर आपको बहुत आसान लग रहा है करना तो आप दोनों हाथ में लाइट डंबल भी ले सकते हो, और मैं आपको सजेस्ट करूंगा three to four sets.
जिन लोगों की सिटिंग जॉब ज़्यादा है उनकी हमेशा शिकायत रहती है कि लोअर बैक में पेन है। उसका रीज़न होता है कि जब आप बहुत लंबे समय तक बैठते हो तो आपके ग्लूट मसल में ब्लड फ्लो घट जाता है, जिसकी वजह से लोअर बैक में स्ट्रेन आता है। उन सभी के लिए मैं glute awakening exercise quickly आपको समझा देता हूं। दिन में एक से दो बार जरूर करें। एक्सरसाइज सबसे पहली, सीधे खड़े हो जाएं, पंजों को बाहर की तरफ करें इस तरीके से, और यहां से आप एडी को लिफ्ट करेंगे मैक्सिमम नी को सीधा रखते हुए, और यहां पे आने के बाद आप ग्लूट मसल को स्क्वीज करेंगे, hold it and breathe out. नीचे जाएंगे आराम से एंड कंटिन्यू करेंगे for ten to fifteen times. दूसरी एक्सरसाइज सपोर्ट लेके करेंगे, जिसमें हमें एक पैर को आगे लाना होगा एंड लिफ्ट करना होगा, बट ध्यान करें लिफ्ट करते हुए पंजा बाहर की तरफ नहीं जाएगा। और आप शुरू बेसिकली कहां से करेंगे, जो दूसरा पैर है उसके अंदर से, यहां से लिफ्ट करेंगे एंड ब्रीद आउट। फोकस करें ग्लूट मसल पे। तीसरी एक्सरसाइज हमारी होगी, उसमें आप पैर को पीछे की तरफ लाएंगे, बट ध्यान करेंगे कि जब आप पैर पैर को पीछे ला रहे हो, कभी भी पैर को दूसरे पैर से आगे नहीं लाना, तो बेसिकली पीछे पीछे रखना है। ब्रीद आउट करेंगे, ग्लूट को स्क्वीज करेंगे। पहली एक्सरसाइज, दूसरी और तीसरी को सबको दस से पंद्रह बार करना है आपको, एक से दो बार। ये था हमारा आज का वीडियो। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आएगा। इन सभी एक्सरसाइजेस को आपको एक ही दिन में परफॉर्म करने की जरूरत नहीं है। इनमें से कोई भी दो एक्सरसाइज आप किसी भी मसल ग्रुप के साथ कर लेंगे तो आपके लिए काफी रहेगा। इस तरह का कंटेंट मैं आप सभी लोगों के लिए बनाता रहूंगा, आपके समक्ष आता रहूंगा। टिल then good bye, नमस्ते।